ओम सिरी गनिशाय नमदूस्तू एश्प्रो समाधान यूट्यूग चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 अगस्त सुक्रवार की रासी फल्क के बारे में कि हद इन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों जीवन साती से आज आपको शहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्यावी प्राप्त होने की संभावना बन रही है साथे साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको नेने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कार्रे स्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए भी निविश कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है से तथा प्रवास होनी के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा मित्रों से सयोग मिल सकता है यदि आप घर-परिवार के साथ किसी कार्य को करने के प्रयत्न करते हैं तो वह भी आज सफल हो सकता है जिससे आप का मन बहुत डिप्रसन रहेगा दोस्तों साति साथ यदि आप नोक दे सकते हैं या आप किसी तरह का कोई निवेश करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आपको काम्याबी अच्छी प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों कुछ लोगों का अपने परिवार से अ के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परीजनों को खलीगी साथि साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्य था आपके कारणे में आपको परिसानियों का सामना करना आवशकता होगी साथि साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचेत रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रवंद पहले से ही तेयार करना चाहिए ताकि प्रती कूल समय में परिसानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहां सुनी हो सकती है माता का शयोग तथा सुक प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सयोग और सुक को लेकर सस्पेंस हो सकता है साथी साथ कारे छेतर में भी काम के अधिता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी परदोर के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम मानी पर सेयम रखे अन्यत बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विरत्दी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती है एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सैयोग हो सकता है जया दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इस से आपके प्रेम जीवन में या नुकूल रहने वाली हैं, परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के ऊपर पूर्ण विस्वास रखते हुए, एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें, साथ-थात, यदी आप किसी को प्यार करते हैं, और उसे पता ही नहीं, तो ऐसे में एक दूसरे को समझ अवश्क है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज बात कर लेते हैं आज आपका वैवासाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहनÉसे आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के य मिलने से धन लाब केश्टिती रहेगी विध्यार्तियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तों साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तों धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तों कारेच्छेत्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला कि कार भार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिती रहेगी नौक्री में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपको अपने स्वास्थ का भी विसेश रूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती हैं इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशेश उलूप से ध्यान दें साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत रहोने के बाद अपने स्रधा के अनुसार अपने सामर्थ के अनुसार सफेद रंग की वस्तुएं और सफेद रंग के खादे प्रधारतों का दान गरीबों में मा लक्षमी का समर्ण करते हुए अवश्य करें या दोस्तो इस प्रेकार दान करने से मा लक्षमी आपसे बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी जो भी आपके जीवन में धन सम्मंदित परिशन्य चल रही हैं समस्त परिशन्यों कंत करेंगी और आपको ऐसा करने से धन सुक्संपत्ति की सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैमा लक्षमी अवश्चा लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद